हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। मेरे YouTube channel Arpit Dewangan learning city में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने फ़ोन के स्क्रीन पर आप clock लाना चाह रहे हैं तो उसको आप कैसे ला सकते हैं, जिससे आपको मोबाइल ऑन करते ही यहाँ पर आपको टाइम दिखाई दे। जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे ऊपर भी एक टाइम जो लेफ्ट है टॉप पे आपको यहाँ पे timing दिख रहा है, लेकिन अगर आप स्क्रीन पे अगर आप टाइम लाना चाहते हैं तो उसे आप कैसे ला सकते हैं, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको आज ये बताने वाला हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ एक बार ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं कि हम timing कैसे लाएं, clock कैसे लाएं यहाँ पर हम अपने स्क्रीन पर। सबसे पहले आपको यहाँ पर मोबाइल में प्रेस करना है, लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ नीचे वॉलपेपर्स, विजेट्स, एक्स थीम और मेनू, चार ऑप्शंस यहाँ पे आपको देखने मिल रहे हैं। आपको विजेट्स में क्लिक करना है। विजेट्स में क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर digital clock two by two, digital clock five by one, ये आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही यहाँ पर आपको आगे हम आते हैं तो clock देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से यहाँ पे आपको, आपको clock की timing, clock को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अब इसको कोई भी इसमें clock आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर हम आप यहाँ पर आपको एक सेलेक्ट करके दिखाते हैं, जैसे digital clock two by two मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, तो digital by two by two clock select करने से यहाँ पर एक clock आ चुका है। मैं इसको आपको सेलेक्ट करके दिखाता हूँ। ये मैंने सेलेक्ट कर रहा हूँ तो ये आपके सेंटर पोजीशन पे clock आ चुका है। तो इस तरह से हम clock आपको सेलेक्ट कर सकते हैं, जिससे यहाँ पर आपको स्क्रीन पे ही आपको clock दिखे। और अगर, अगर आपको इसको रिमूव करना है तो यहाँ इसको आप लॉन्ग प्रेस कीजिएगा, यहाँ पर रिमूव का ऑप्शन आ गया है, इसको हम इस तरह से रिमूव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था वीडियो कि आप अपने फ़ोन की स्क्रीन पर clock मतलब timing और आपको date के date और timing कैसे लाएं। इस तरह से आप और date और timing अपने मोबाइल के स्क्रीन पर ला सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो को एक लाइक जरूर बनता है friends. Thanks friends for watching video.